नमस्कार, newsyug में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ पूजा प्रथम। कोरोना वायरस महामारी के चलते पूरे देश में लॉकडाउन चल रहा है। देश में सब कुछ ठप्प पड़ा है, वहीं सारी व्यापारिक गतिविधियां रुकी हुई है। आपको बता दें कि राजस्थान सरकार ने जरूरी सेवाएं, जिसमें खाने पीने की वस्तुएं शामिल है, इन पर छूट दी हुई है। सरकार ने विशेष तौर पर शराब और गुटखा कारोबार पर रोक लगाई हुई है, लेकिन कुछ लोग गुटखे की अवैध कालाबाजारी करने से बाज नहीं आ रहे हैं, जिसके चलते पुलिस द्वारा पूरे राज्य में कई जगहों से लाखों रुपए का गुटखा जब्त किया गया है। दौसा जिले में भी अवैध गुटखा कारोबारी कालाबाजारी करने से बाज नहीं आ रहे हैं, जबकि दौसा जिले की पुलिस गुटखा कारोबार की रोकथाम के लिए मुस्तैद बनी हुई है, जिसके चलते आज दौसा पुलिस को बड़ी कामयाबी हासिल हुई है, जहां फूड सप्लाई की आड़ में टेम्पो में भरकर लाखों रुपए का गुटखा सप्लाई किया जा रहा था। सटीक सूचना पर दौसा पुलिस ने फूड सप्लाई के टेम्पो से लाखों रुपए के 680 पैकेट बिमल गुटखा जब्त किया है और वहीं एक व्यक्ति को गिरफ्तार करने में सफलता प्राप्त की है। इस संबंध में दौसा कोतवाली इंचार्ज श्रीराम मीणा ने बताया कि गुटखे की कालाबाजारी की खबरें रोज मिल रही थी, इसी कड़ी में यह गुटखा जब्त किया गया है। आइए जानते हैं कोतवाली थाना इंचार्ज श्रीराम मीणा ने इस बारे में और क्या कहा।
आज सूचना मिली थी कि एक व्यक्ति है जो अपनी मैजिक टेम्पू टाइप का होता है, बंद बॉडी का, उसमें एक आदमी, एक, एक लड़का है जो उसके गुटखे लेके जा रहा है। उसमें अन्य सामान भी था, लेकिन उसको जब रोक के चेक किया और उसको वो किया तो उसमें करीब 600 और अस्सी पचासी के आसपास पाउच, मतलब पैकेट, पैकेट जिनके अंदर करीब करीब एक पाउच के अंदर तीस तीस पुड़िया वगैरह होती है। तो ऐसे काफ़ी भारी मात्रा में गुटखा, जो विमल का गुटखा है, और ज़्यादा इसको बरामद किया है और एफ आई आर दर्ज कर ली है। तो अनुसंधान जारी है, वो ड्राइवर से पूछताछ जारी है कि भाई उसमें किसका था किसका नहीं है, वो कानून कार्रवाई करेंगे।
उल्लेखनीय है कि दौसा पुलिस ने पूर्व में भी एक दुकान पर छापेमारी कर भारी मात्रा में लाखों रुपए का गुटखा जब्त किया था और इसी को लेकर आमजन में पुलिस के प्रति विश्वास और भी बढ़ गया है। फिलहाल के लिए समाचारों में इतना ही। बाकी खबरों के अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए खबरों का युग newsyug. अगर आपने अभी तक हमारा newsyug चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और पास में बने बेल आइकन को दबाना ना भूलें, ताकि आपको हमारे सभी रोचक और ताज़ा तरीन खबरों की अपडेट्स लगातार मिलती रहे।